मेरा सपना तिवारी नाम है, मैं लखनऊ से आई हूँ। अपने
तो हम पहली बार आए हैं कि अक्सर आते हैं?
नहीं, मैं कई सालों से आ रही हूँ, कम से कम हो गया दस पंद्रह साल हो गए मुझे आते हुए। और अपने बाबा के धाम पे दो साल हम लोग नहीं आ पाए, तो कोरोना के चलते नहीं आ पाए, लेकिन अब की आए हैं तो जोश व खरोश के साथ में है।
कोरोना के चलते नहीं आ पाए।
अथाह भीड़ और प्रशासन का, मंदिर परिसर का व्यवस्था मतलब जो है बहुत ही उत्तम व्यवस्था है यहाँ पर। और बाबा के कारनामे तो बाबा जो जलवा दिखाते हैं वो तो जग जाहिर है।
बहुत ही अच्छा लग रहा है हम सभी भक्तों के लिए। तो बहुत ही इस दिन का इंतज़ार कर रहे थे हम कोरोना काल से कि कब ये दिन आएगा और हम सब लोग यहाँ दर्शन करेंगे और प्रेम से अपना प्रसाद पाएंगे।
जैसे कि आप अभी अंदर से आ रहे हैं, तो किस तरीके से यहाँ पर तैयारी की जा रही है, किस तरीके से देख रेख की जा रही है,
जी जी जी। मैं अद्भुत अद्भुत व्यवस्था है और जितने भी श्रद्धालु यहाँ आ रहे हैं सबकी भोजन की व्यवस्था आज भी है और कल प्रसादी वितरण भी है। हाँ, और कार्यकर्ता यहाँ बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं और बड़ी मतलब सुव्यवस्थित व्यवस्था है यहाँ पे।
क्या लगता है आपको कि कल कितनी भारी संख्या पे यहाँ पर लोग पहुँचने वाले हैं?
मैंने जो कुछ लोगों से चर्चा की है, यहाँ तीन साल से बंद था ना मेला, तो इस बार दो से ढाई लाख।
नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में। मैं हूं आपके साथ नीरज। आज पंद्रह जून को नीम करौली बाबा के आश्रम का अट्ठावनवां स्थापना दिवस है। आज के दिन को बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। आज के दिन कैंची धाम में लगने वाले भव्य मेले में लाखों भक्त बाबा का आशीर्वाद लेने मंदिर तक पहुंचे। बता दें कि ये मंदिर सिर्फ उत्तराखंड के कुमाऊं मंडल में ही प्रसिद्ध नहीं है, बल्कि देश के कई राज्यों से भक्त आज के दिन यहां दर्शन के लिए पहुंचते हैं। कैंची धाम के इस मेले को लेकर एक महीने पहले से ही तैयारियां शुरू हो जाती हैं और श्रद्धालुओं का आवागमन तो एक हफ्ते पहले से ही शुरू हो जाता है। मेले को लेकर बारह तारीख को मंदिर समिति और पुलिस प्रशासन की फाइनल मीटिंग हुई, जिसमें पंद्रह तारीख के मेले को लेकर विचार विमर्श और तकनीकें बनाई गई। साथ ही आपातकालीन स्थिति को ध्यान में रखते हुए मंदिर के पास हर समय एम्बुलेंस भी मौजूद रहती है। मेले से पहले ही नीम करौली बाबा के मंदिर को लाइटों से सजा दिया जाता है और बाबा का मंदिर देखने में बेहद ही सुंदर लगता है। इसके साथ ही मेले के दिन सभी भक्तों के लिए विशाल भंडारे का आयोजन होता है। भंडारे में प्रसाद के रूप में मंदिर का मुख्य प्रसाद मालपुआ दिया जाता है, जिसे बनाने के काम तीन दिन पहले से ही आरंभ हो जाता है और प्रसाद को बनाने के लिए खास तौर पर उत्तर प्रदेश से चालीस लोगों की एक टीम आती है। साथ ही पंद्रह सौ से दो हज़ार श्रद्धालु ऐसे भी होते हैं जो सेवा भाव के चलते पंद्रह जून के दिन मंदिर में दिन भर तैनात रहते हैं ताकि मेले में कोई अड़चन ना आ सके। इन श्रद्धालुओं के अलावा मेले के दौरान दो सौ से ज्यादा पुलिसकर्मी भी तैनात रहते हैं, जो भक्तों को सही तरीके से मंदिर में प्रवेश करवाने के साथ ही यातायात प्रबंधन का भी ध्यान रखते हैं। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News. धन्यवाद।